दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग arithmetic mean को निकालना सीखेंगे cumulative फ्रीक्वेंसी जब दी रही होंगी तब, ठीक है। अपने लास्ट वीडियो लेक्चर्स में हम लोगों ने इंडिविजुअल, डिस्क्रीट और Continuous_Series, इसके साथ ही साथ Weightedmean के हम लोग किस तरीके से हम लोग arithmetic mean को निकालते हैं, उन सारे टॉपिक्स को हम लोगों ने कर कर लिया है वन बाय वन। और आज के इस वीडियो में हम लोग cumulative frequency को निकालना सीखेंगे, ठीक है। मतलब जब cumulative frequency दी रही होगी तब हमको उसको उस, उस केस में हमको arithmetic mean को निकालना सीखना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे दो केसेस बनते हैं। Cumulative frequency जब दी रही होती, क्यूमुलेटिव एक्चुअल में होती क्या है मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। तो दो केस इसके बनते हैं। पहले तो आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी Less than और below दिया हुआ हो या फिर More than और Above दिया हुआ हो, ठीक है। जैसे आपके पास में कोई भी आपके पास में यहाँ पर इस तरीके से सब लिखा हुआ है कि अगर आपके पास में Less than या फिर below का कुछ इस तरीके से आता है तो वहाँ पर आपको cumulative frequencies दी गई होती है, मतलब ये आपको दिखा हुआ है। देखिए find the following mean from the frequency distribution. तो यहाँ पर देखिए आपको एकदम सिंपल सा लग रहा है, आप क्या करोगे कि डायरेक्ट इसको एक्स मानोगे, इसको एफ मानोगे बस और निकाल दोगे, ठीक है, बट वो आपका रॉन्ग हो जाएगा। यहाँ पर आपको एक चीज़ नोट करना है कि क्या लिखा हुआ है, मार्क्स Less than. जब भी इस तरीके का वर्ड आपको आएगा Less than या फिर below, ठीक है, तो आपको वहाँ क्या करना है कि जो भी आपके पास में ये मार्क्स लिखे हुए हैं ना, तो इसको हमको इंटरवल्स में चेंज करना है। जैसे कि Less than का मतलब क्या, Less than तो टेन से जीरो से टेन, ठीक है, जीरो से टेन, टेन से ट्वेंटी, ठीक है, इन सारे मार्क्स को हमको क्या करना है, जब भी इस तरीके का वर्ड हमको Less than दिखाई पड़ेगा तो हम क्या करेंगे, वहाँ पर हम लोग इंटरवल्स में चेंज करेंगे, ठीक है। इसके साथ ही साथ में नंबर्स ऑफ स्टूडेंट्स, ये जो ये है वो एक्चुअल में ये फ्रीक्वेंसी नहीं है, ये एक cumulative frequency है। क्यूमुलेटिव का मतलब कि एक जगह फिक्स होती है, मतलब एक फिक्स होती है, उसके बाद में ये आगे बढ़ती जा-, चली जाती है, ठीक है। तो इसका यहाँ पर हम लोग देखते हैं, एग्जाम्पल देखते हैं। तो यहाँ पर आप इसका देख रहे हो, सॉरी, यहाँ पर देखिए ये क्या लिखा है, इसका सॉल्यूशन यहाँ पर दिखाई पड़ रहा है। इसका चार्ट कुछ इस तरीके से बनता है। अब देखिए जो मार्क्स थे उसको हम लोगों ने Less than में दिया हुआ था ना, तो टेन ट्वेंटी थर्टी इस तरीके से था। तो Less than में क्या मतलब कि टेन से कम है ना, Less than का मतलब क्या, टेन से कम। तो जीरो से टेन, टेन से ट्वेंटी, ट्वेंटी से थर्टी, थर्टी से फोर्टी, इस तरीके से हम लोगों ने जहाँ तक मार्क्स दिए हैं उन सबको इस तरीके से लिख लिया, ठीक है। फ्रीक्वेंसी में हमको क्या करना है, जो एक सबसे ऊपर वाला, जब भी हमारे पास में Less than टर्म या फिर, अ, अ, Less than टर्म यूज़ होगा या फिर below टर्म यूज़ होगा, तो हमको जो भी फ्रीक्वेंसी है एफ सबसे ऊपर वाली हमको वो फिक्स कर देनी है, ठीक है। वहाँ पर सबसे ऊपर दस ही लिखा था, टेन ही लिखा था, ठीक है, क्वेश्चन में, ठीक है। वीडियो को पीछे करके देख लो एक बार। तो वहाँ पर टेन लिखा था, उसको हमने ये सबसे ऊपर वाली फ्रीक्वेंसी हमको फिक्स करनी है। उसके बाद में हमारे पास में फ्रीक्वेंसी किस तरीके से दी गई, सबसे ऊपर वाले जो उसके बाद में फिफ्टीन दिया है, फिफ्टीन से टेन को माइनस करना है, ठीक है। उसके बाद में थर्टी फाइव से माइनस को करना है, थर्टी फाइव से फिफ्टीन को माइनस करना है, सेवेंटी फाइव, सेवेंटी से लेकर के थर्टी फाइव को माइनस करना है, माइन-, मतलब कि ये ऊपर की तरफ हम माइनस करते चले जा रहे हैं ना, टेन, टेन आया इधर, फिफ्टीन आया इधर, थर्टी फाइव आया, जो इधर है वो इधर ही आ रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको स्टेप्स आपको ध्यान रखने हैं। यहाँ पर लिखा भी हुआ है एक छोटा सा नोट पॉइंट कि Less than जब भी होता है ना आपके पास में, जब भी Less than की दिया होता है तब आपकी ऊपर की वैल्यू फिक्स होती है। यहाँ पर लिखा है कि ऊपर की वैल्यू आपके पास में फिक्स होती है, ठीक है। अब देखिए आपको मिड वैल्यू भी निकालना पड़ता है। अब ये आपका बन गया पूरा जो भी क्वेश्चन है एक्चुअल में, ठीक है। अब आप इसमें कोई सा भी मेथड अप्लाई कर लो, डायरेक्ट मेथड लगा लो, शॉर्टकट मेथड लगा लो, स्टेप डेरिवेशन मेथड लगा लो, कोई भी लगा लो, ठीक है। अब आपको यहाँ पर पता ही है कि Continuous_Series है, ठीक है, इसमें इंटरवल्स दिए हैं तो हमको मिड वैल्यू तो निकालनी है। अब जब मिड वैल्यू निकालते हैं तो हमको क्या मानना पड़ता है, एक एज्यूम्ड मीन मानना पड़ता है। अब एज्यूम्ड मीन मान करके हमको डी निकालना रहता और एफ डी निकालना होता है, और उसके बाद में हम क्या करते हैं, लाइक यहाँ पर जो भी हमारे पास में नॉर्मल सा फॉर्मूला होता है उसमें हम अप्लाई कर देते हैं। बट आपको ये स्टेप्स आपको ध्यान रखना मस्ट है, ठीक है। अगर ये आप नहीं करोगे, डायरेक्ट इसको लगा दोगे तो फिर आपका क्वेश्चन गलत हो जाएगा, ठीक है। ये स्टेप आपको समझ में आना ही चाहिए, ठीक है। Less than और below जब भी दिया हो तो हम उसकी फ्रीक्वेंसी जो भी है ऊपर की फिक्स करते हैं, ठीक है। और मार्क्स को इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, जो भी इस तरीके से मार्क्स हैं मतलब ऐसे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास में दूसरा केस है, जब भी हमारे पास में More than या Above दिया हो, ठीक है। हमारे पास में दूसरा केस एक ये है कि जब भी हमको More than या फिर Above दिया होगा तो हमको क्या करना है, arithmetic mean तो निकालनी है, बट यहाँ पर कुछ इस तरीके से, लाइक यहाँ पर देखो लिखा हुआ है ना कि Above zero, Above ten, Above twenty, A A A का मतलब क्या है कि Above, ठीक है, और थर्टी फोर, तो हम क्या सोचेंगे Above मतलब कि जीरो, टेन, ट्वेंटी, थर्टी, ये क्या हमारे एक्स हैं? नहीं, ये हमारे एक्स नहीं है। ये क्या हमारी फ्रीक्वेंसी है? नहीं, क्योंकि यहाँ पर Above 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 लिखा हुआ है ना। अब हमने क्या सीखा है, जब भी हमको More than या फिर Above दिया होगा तो हमको मार्क्स, मार्क्स जो भी होंगे कुछ भी इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करने होंगे। जो भी हमारी एज होगी, जो भी हमारा होगा, तो हमको कुछ इस तरीके से कैलकुलेट करना होगा। तो हमारे पास में जो भी एज है Above, Above का क्या मतलब हुआ, जीरो से Above, ठीक है। तो जीरो से Above लिखा हुआ है ना, यहाँ पर क्वेश्चन में क्या था कि Above जीरो है ना, Above जीरो मतलब कि जीरो से ज़्यादा, तो जीरो से ज़्यादा मतलब कि जीरो टू टेन, ठीक है, टेन से ज़्यादा तो टेन टू टेन, टेन से ज़्यादा मतलब कि Above टेन, तो मतलब टेन टू ट्वेंटी, यहाँ पर twenty two thirty, thirty two forty, इस तरीके से हमको डिस्ट्रीब्यूट करना है, ठीक है। तो इसी तरीके से देखो जब भी हमको यहाँ पर जीरो दिया हुआ है मतलब कि Above जीरो दिया है, तो zero to ten, ten to twenty, twenty two thirty, thirty two forty, इस तरीके से आपको यहाँ पर अपना नोट कर लेना है, ठीक है। अपना एक बार लिख करके देख लो, कोई एक दो चार क्वेश्चन लगा लो, ठीक है, जिससे आपकी प्रैक्टिस हो जाए, नहीं तो ऐसे तो यहाँ तो सिंपल लगेगा, बाद में आप भूल जाओगे, ठीक है। उसके बाद में फिर क्या है कि हमको फ्रिक्वेंसी भी दी है। अभी हम क्या करते थे कि नीचे ऊपर की फ्रिक्वेंसी को फिक्स करते थे, जब भी हमको Less than दिया होता था तो हम क्या करते थे, ऊपर की फ्रिक्वेंसी को फिक्स करते थे। बट अभी हमको क्या करना है, यहाँ पर नीचे की फ्रिक्वेंसी को फिक्स करना है। हमको ऊपर से नहीं स्टार्ट करना है, हमको नीचे से स्टार्ट करना है, ठीक है। जैसे यहाँ पर देखिए सबसे लास्ट में क्या है, थर्टीन है ना, इस जगह नाइन्टी Above नाइन्टी के नीचे क्या है, थर्टीन है, ठीक है। तो इसी तरीके से हमको क्या करना है, अपनी फ्रीक्वेंसी को जब भी हम निकाल रहे हैं तो थर्टीन को हमको नीचे से फिक्स करना है। और यहाँ पर एक इसका नोट पॉइंट लिखा भी हुआ है कि जब भी मोर देन या फिर Above दिया हो तो हमको वैल्यू नीचे की फिक्स होती है, ठीक है। अब जब नीचे की फिक्स होती है तो हम क्या करते हैं कि उसमें ऊपर का हम क्या कर रहे थे, माइनस कर रहे थे, अब यहाँ पर हम लोग नीचे का माइनस करते चले जाएंगे, मतलब कि सेवनटीन बाद में आएगा, ठीक है। इसी तरीके से थर्टी सिक्स में ट्वेंटी टू माइनस करेंगे, सिक्सटी सिक्स में थर्टी सिक्स माइनस करेंगे। आप देख रहे हो ना, मतलब कि वन बाई वन को किस तरीके से हम नीचे से ऊपर की तरफ माइनस करते जा रहे हैं। और ये हमारी जो भी पूरी होगी, हमारी क्या बन जाएगी, ये हमारी पूरी फ्रिक्वेंसी बन जाएगी, ठीक है। और ये हमारे इंटरवल्स डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे। उसके बाद में हमको पता है कि जब भी हमारे इंटरवल्स जो भी होते हैं उसको डिस्ट्रीब्यूट होते हैं, जब भी हमारे पास में इस तरीके से इंटरवल्स दिए होते हैं तो ये हमारी कौन सी सीरीज होती है, कॉन्टिन्यूअस। अब इसमें कोई भी मेथड अप्लाई करो, स्टेप डेरिवेशन को, शॉर्टकट मेथड, ठीक है, या फिर डायरेक्ट मेथड। तो मैंने यहाँ पर तो इसको अपनी प्रैक्टिस के लिए मैंने तो यहाँ पर सबसे कठिन वाला जो मेथड होता है स्टेप डेरिवेशन मेथड को अप्लाई किया ताकि मुझे कोई प्रॉब्लम ना हो। अब आप अपनी तरीके से लगा लो, मैंने सारी चीज़ें बताई है, ठीक है। स्टेप डेरिवेशन मेथड में आपको मिड वैल्यू तो सबसे पहले निकालनी होती है, ठीक है। उसके बाद में सेकंड स्टेप आता है कि एक हमको ए मानना होता है, एज्यूम्ड मीन मानना होता है। आप थर्टी फाइव को मान लो, हमने यहाँ पर फोर्टी फाइव को माना है, कुछ भी मान लो, ठीक है। फिर डी निकाल दो, डी क्या होता है, एम माइनस ए। उसके बाद में हमको जब भी स्टेप डेरिवेशन मेथड को हम लोग लगाते हैं तो हमको डी डैश निकालना होता है, जो कि डी अपॉन आई। आई क्या होता है, इंटरवल्स में गैप कितना है, ठीक है, यानी कि जीरो से टेन में गैप कितना है, टेन का ही तो है, टेन को जीरो से माइनस करोगे तो टेन आएगा, ट्वेंटी को टेन से माइनस करोगे तो टेन आएगा, तो आई यहाँ पर क्या है, टेन है, ठीक है। तो डी क्या है, माइनस फोर्टी अपॉन टेन तो करेंगे तो हम क्या आएगा हमारे पास में, माइनस का फोर आ जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से हमने क्या यहाँ पर निकाल लिया, एफ और डी डैश, ठीक है, एफ और डी डैश निकाल लिया, यहाँ पर एफ और डी डैश लिखा है, ठीक है। तो एफ का, इसका और इसका क्या कर दिया हम दोनों ने, मल्टीप्लाई कर दिया, यानी कि six into minus four twenty four. इस तरीके से हमने पूरी पूरी जो भी यहाँ पर कॉलम दिया हुआ है उसका हमने पूरा क्या कर दिया, मल्टीप्लाई करके यहाँ पर से हमने क्या निकाल लिया, सिग्मा एफ और सिग्मा एफ डी डैश निकाल लिया, ठीक है। तो इस तरीके से हमने क्या किया, नॉर्मल जो भी हमारा ये फॉर्मूला होता है स्टेप डेरिवेशन का, A plus sigma F D dash upon sigma F into I, इस तरीके से हमने पूरा कैलकुलेट करके इतने ईयर्स में इसको कैलकुलेट करके आंसर निकाल लिया, ठीक है। तो I hope दोस्तों आपको इस चीज़ क्लियर हो गई होगी। कोई भी प्रॉब्लम हो आपको Less than और Less than और बिलो और More than और Above में, तो उसमें कोई भी प्रॉब्लम हो उसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ, ठीक है। और साथ में आपको I hope कि सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होगी, ठीक है। अब कोई भी दिक्कत आती है तो उसको देख लेना आप, ठीक है, मुझे कमेंट करके बताओ। और साथ में पीडीएफ का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया होगा, ठीक है। अलग-अलग वहाँ पर आपको क्वेश्चंस के भी जो भी हैं उसके टाइप्स प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, दूसरे जो भी हमारी कंबाइंड मीन होती है उसको हम लोग सीखेंगे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, ठीक है। सो आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till take care, thank you and bye.